दोस्तों आज हम बात करेंगे हुलिवुड के इंट्रेस्टिंग फैक्ट के बारे में कुछ ऐसी बातें जो शायद आप नहीं जानते होंगे तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं क्या दोस्तों आपको मालुम है अवेंजर एंड गेम मुवी में हल्क का मुह थोड़ा सा टेढ़ा दिखाया गया है बहुत सारे लोगों ने कहा कि मार्वल स्टूडियो इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकता है दुनिया की सबसे बड़ी VFX कमपनी इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकती है लेकिन दोस्तों बहुत कम लोगों को मालुम होगा कि मार्वल रफेलो को ब्रेन ट्यूमर हुआ था और डॉक्टर ने उसे ओपरेशन करने की सलह दी थी और यह भी कहा था कि इस ओपरेशन में आपकी जान भी जा सकती है एक्चुली ओपरेशन की वजह से मार्व रफेलो का मुह टेढ़ा हो गया था मार्व रफेलो के मुह को लकवा मार गया था दोस्तों यह 3D मॉडल हाथ से बनाया गया 3D मॉडल नहीं है इस 3D मॉडल को बनाने के लिए स्कैनिंग टेकनलोजी का यूज किया जाता है स्कैनिंग टेकनलोजी होलिवूड की सबसे महंगी टेकनलोजी है जिससे आप एक्टर का रियल सेम टू सेम फेस 3D मॉडल बना सकते हैं और इस टेक्नोलोजी की वजह से बहुत सारे 3D आर्टिस्ट को अपनी जॉब से हाथ धुना पड़ा था। क्या दोस्तों आपको मालुम है टॉम क्रूज ने एक इंटर्विव में कहा था कि मुझे सुपर हिरो मुवी बिल्कुल भी पसंद नहीं आती और भविश्य में मैं कभी भी सुपर हिरो मुवी में काम बिल्कुल नहीं करूंगा चाहे वह कितनी भी महंगी मुवी क्यों न मैं टॉम भाई से एक ही बात कहना चाहता हूँ कि दुनिया में सबसे ज्यादा कमाने वाली मुवी अवेंजर्स एंड गेम है और वह एक सुपर हिरो मुवी है दोस्तों कल में साहो मुवी देखने के लिए गया और इस मुवी को देखने के लिए मैं बहुत ही ज्यादा एक VFX को मुवी में कैसे यूज किया जाता है दोस्तों VFX के बारे में क्या बताऊं इससे अच्छा VFX तो PUBG गेम में होता है साहो मुवी कितना भी पैसा कमा ले लेकिन सच में साहो मुवी प्रभास के लाइफ की सबसे घटिया मुवी है तो दोस्तों प्रभास के बारे में मैं कहूंगा कि इस डाइरेक्टर ने प्रभास के केरियर की मा बहन एक कर दी। क्या दोस्तों आपको मालुम है एक्समेन मुवी में हिूज जैकमेन ने एक शर्टलेस सिन के लिए 36 घंटे तक पानी नहीं पिया था। तो दोस्तों अभी आप कहोगे कि पानी और बॉडी का क्या क तो दोस्तों जब मैंने रिसर्च की तो पता चला कि अगर आपको एक दिन के लिए अच्छी बॉडी चाहिए तो आप एक या दो दिन तक पानी नहीं पी सकते। जैसे मुझे रिसर्च में पता चला कि जितने भी बॉडी बिल्डिंग के कॉम्पेटिशन होते हैं उस दिन बॉडी बिल्डर एक या दो दिन तक पानी बिल्कुल नहीं पीते हैं जिससे उसकी बॉडी का शेप जबरदस्त हो जाता है। दोस्तों मुझे बॉडी बिल्डिंग के बारे में इतना नौलज नहीं है लेकिन अगर आपको पता हो तो मुझे जरूर बताना कि बॉडी और पानी का क्या कनेक्शन होता है। दोस्तों हाल ही में एक मुवी रिलीज होने वाली है और यह मुवी होलिवुड में धूम मचाने वाली है। पूरे होलिवुड में इस मुवी की बहुत ही ज्यादा तारिफ हो रही है और इस मुवी का नाम है जोकर। हाल ही में 31 अगस्त व मिनिट नहीं, चार मिनिट नहीं, आठ मिनिट तक खड़े होकर स्टेंडिंग ओवेशन दिया था, आठ मिनिट तक खड़े होकर ओडियन्स ने तालिया बजाई थी, दोस्तों सब को पता है कि डार्क नाइट मुवी में जोकर का किरदार निभाने वाले हिथ लेजर की जगहे कोई नहीं ले सकता, लेकिन कहां जा रहा है कि जोकर मुवी हिथ लेजर के जोकर को भी टक कर दे सकती है, जोकर मुवी ने क्रिटिक्स का दिमाग हिला कर रख दिया है, और क्रिटिक्स ने भी इस मुवी की बहुत ही ज्यादा तारिफ की है, तो दोस्तों आपको क्या लगत का रिकॉर्ड बना लिया था यह 2002 में होलिवुड की पहली मुवी बन गई थी जिसने तीन दिन में 100 मिलियन डॉलर कमा लिये थे स्पाइडर मैन वन मुवी में टॉबी मेगवाईर को सीरियस बेक इंजरी हो गई थी और टॉबी मेगवाईर ने अल्मोस्ट डिसाइड कर लिया था कि वह स्पाइडर मैन 2 मुवी में रिटन नहीं आएंगे क्या दोस्तों आपको मालुम है, Man of Steel मुवी में हेंडरी कैविल को परफेक्ट बॉडी बनानी थी, जीम ट्रेनर चाहते थे कि हेंडरी कैविल स्टीरोइड लेकर अपनी बॉडी बनाए, लेकिन हेंडरी कैविल ने स्टीरोइड लेने से साफ साफ मना कर दिया था, दोस्तों ह हेंडरी कैविल ने डारेक्टर को भी साफ मना कर दिया था, कि मैं बॉडी बनाने के लिए स्टीरोइड का यूज बिलकुल नहीं करूंगा, और बाद में हेंडरी कैविल ने बिना स्टीरोइड लिये ही अपनी बॉडी बनाई थी, बहुत कम लोगों को मालुम होगा, कि स् डिसिजन लिया, वह सही है या गलत, ये हमें जरूर बताना, क्या दोस्तों आपको मालुम है, वंडर वुमन मुवी शुटिंग के दोरान गिल गैडोट प्रेगनेंट थी, फिर भी गिल गैडोट ने वंडर वुमन मुवी की शुटिंग कंटीन्यू रखने का फैस्दा ल दिया गया, बाद में गैल गैडोट ने एक ब्यूटिफुल लड़की को जन्म दिया था, जिसका नाम माया रखा गया, दोस्तों गैल गैडोट की दो बेटियां है, पहली बेटी का जन्म 2011 में हुआ था, और दूसरी बेटी का जन्म 2017 में हुआ था, तो दोस्तों आपको क् लोटिंग करनी चाहिए या नहीं ये हमें जरूर बताना क्या दोस्तों आपको मालूम है अर्जुन वॉरियर प्रिंस मुवी हमारे इंडिया की सबसे बेस्ट 2D एनिमेशन मुवी है सच में दोस्तों किसी को मालूम नहीं है कि हमारे इंडिया में भी होलिवुड लेवल की 2D एनिमेशन मुवी बंचुकी है दोस्तों इस मुवी को बनाने में 5 साल लगे थे अर्जुन वॉरियर प्रिंस का ट्रेलर 2010 में रिलिस कर दिया गया था लेकिन इस मुवी को 2012 में रिलिस किया गया था दोस्तों एक बार इस मुवी की क्लिप को यूट्यूब पर जरूर देखना अगर आपको इस मुवी का 2D एनिमेशन पसंद नहीं आया ऐसा हो ही नहीं सकता दोस्तों मुझे प्राउड होता है कि हमारे इंडिया में भी ऐसी 2D एनिमेशन मुवी बन चुकी है दोस्तों ऐसी ही होलिवूड न्यूज सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बाजू में जो बैल आइकॉन है उसको क्लिक करना ना भूलें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आप देख पाएं दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें